Hello friends, welcome to my YouTube channel JK jobs for you. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे जे एंड के बैंक की तरफ से एडवर्टाइज की कुछ और vacancies. J and K bank rural self employment training institute society में जो है कुछ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसीज जो है वो एडवर्टाइज की गई हैं जे एंड के बैंक के द्वारा। तो ये वैकेंसीज जो हैं ये आपको जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस पे तीन साल के लिए आप जो है इसके लिए एलिजिबल रहोगे। और इसकी इन वैकेंसीज के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, आपकी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, और साथ ही हम ये भी देखेंगे कि इसके लिए जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो क्या रहने वाला है। तो सारा जो है हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर हम इन वैकेंसीज़ की फॉर्म की डेट देखें तो फॉर्म जो है वो ऑनलाइन होना स्टार्ट हो जाएंगे थर्टीन ऑफ मार्च से, और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च जो है इसकी लास्ट डेट रहेगी फॉर्म ऑनलाइन की। इसके साथ साथ अगर हम वैकेंसीज़ की डिटेल के बारे में देखें तो वैकेंसीज़ जो है वो कौन कौन सी रहने वाली हैं यहाँ पे। तो वैकेंसीज जो है उनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक वैकेंसीज जो है वो फैकल्टी मेंबर्स की है, जिसमें 24 वैकेंसीज जो हैं फैकल्टी मेंबर्स की होंगी, और टू वैकेंसीज ईच जो हैं वो आपके जो रीजनल सेंटर्स जो होंगे वहाँ पर जो जे एंड के बैंक के rural self employment training institute जो होंगे वहाँ पर दो वैकेंसी जो है हर एक सेंटर में होगी, जैसे अनंतनाग, बांडीपुरा, बारामूला, बडगाम, गांदरबल, कुलगाम, कुपवाड़ा, उसके बाद पुलवामा, पुंछ, राजौरी, श्रीनगर एंड शोपियान। तो इन रीजनल सेंटर्स में, इन रूरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट सेंटर्स में जो जे एंड के बैंक के हैं वहाँ पर ये दो वैकेंसी जो है हर एक सेंटर में दी जाएंगी। उसके बाद सेकंड जो है ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसीज हैं, ये ट्वेंटी फोर है ये भी, और ये भी टू वैकेंसीज ईच जो है वो rural self employment training institute जो सेंटर्स होंगे जे एंड के बैंक के इन डिस्ट्रिक्ट्स में, वहाँ पर जो है ये वैकेंसी जो है अलॉट की जाएंगी। उसके बाद हम टेंटेटिव शेड्यूल जो है इसका रहने वाला वो वो है submission of online application form जो है वो थर्टीन ऑफ मार्च से स्टार्ट होंगे और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च की लास्ट डेट रहने वाली है। इसकी जो पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन फ़ीस होगी वो थर्टीन ऑफ मार्च से लेकर ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च रहेगी लास्ट डेट। उसके बाद आप डाउनलोड कर सकते हो अपने कॉल लेटर्स, जो कि बाद में इसको जो है वो सेपरेटली जो है वो बता दिया जाएगा। उसके बाद इसका एक रिटन एग्जामिनेशन होगा, और रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के बाद जो है आपका एक इंटरव्यू लिया जाएगा और उसके बाद जो है आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया सिलेक्शन जो है आपकी हो जाएगी। उसके बाद अगर हम एलिजिबिलिटी की बात करें तो एलिजिबिलिटी जो है वो क्या रहने वाली है, तो एज एज ऑन एक एक दो हज़ार इक्कीस जो है, एक एक दो हज़ार इक्कीस तक आपकी एज जो है वो between twenty two years to forty years, बाईस से चालीस साल के बीच में आपकी जो है एज होनी चाहिए। उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट टेन्योर जो है रहने वाला वो तीन साल का रहेगा और ये इसके बाद जो है बढ़ाया भी जा सकता है according to the situation. Qualification जो है वो रहने वाली है आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, ग्रेजुएट हो या पोस्ट ग्रेजुएट हो तो उसके लिए जो है वो आप एलिजिबल हो जाएंगे। ऑफिस असिस्टेंट के लिए भी जो है आपकी ग्रेजुएट होना आपके लिए मस्ट है।
उसके बाद अगर हम एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर्स की बात करें, जो एग्ज़ाम जो है आपका वो उसका स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, तो एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर्स की बात करें तो आपके जो है हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होगा और हंड्रेड मार्क्स में आपके कंप्यूटर एप्टीट्यूड के फिफ्टी क्वेश्चन कंप्यूटर से आएंगे और जनरल नॉलेज के आपके फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे। और ये दोनों सेक्शन जो है थर्टी थर्टी मिनट्स जो है इन फिफ्टी क्वेश्चन करने के लिए थर्टी मिनट्स दिए जाएंगे और जनरल नॉलेज को भी करने के लिए आपको थर्टी मिनट्स दिए जाएंगे, यानी सिक्सटी मिनट्स में आपको जो है वो हंड्रेड क्वेश्चंस करने होंगे। और हर हर जो सेक्शंस है, दोनों जो सेक्शंस हैं ये आपको अलग अलग जो है क्वालिफाई करनी होंगी। उसके बाद जो है इंटर रिटन एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने के बाद जो है वन थर्ड कैंडिडेट्स यानी एक पोस्ट पे तीन कैंडिडेट्स जो हैं वो शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे इंटरव्यू के लिए और इंटरव्यू के बाद जो है आपकी जो फाइनल सिलेक्शन लिस्ट है वो जो है तैयार की जाएगी। तो इसके बाद जो बाकी वाली डिटेल्स हैं वो डिटेल्स आप यहाँ पर जो है पढ़ सकते हैं। जो भी इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या जो भी आपको फॉर्म ऑनलाइन करने के लिए जो भी इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं वो यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शन सारी जो हैं वो देख सकते हैं। और उसके बाद जो आपकी ज्वाइनिंग होगी तो ज्वाइनिंग के लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी वो डॉक्यूमेंट्स भी जो है आपको यहाँ पर बता दी गई है। और यहाँ पर जो है आपको रिम्यूनरेशन जो है वो बता दिया गया है कि आपको कितनी पे कितनी सैलरी जो है वो दी जाएगी। तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ जो है which may be revised by ten percent annually, यानी बीस हज़ार जो है आपको सैलरी स्टार्टिंग में दी जाएगी और बाद में जो है इसको टेन परसेंट के हिसाब से जो है वो बढ़ा भी दिया जाएगा। ऑफिस असिस्टेंट के लिए जो आपकी सैलरी रहेगी वो ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ रहेगी और बाद में जो है दस परसेंट एनुअली हर साल दस परसेंट जो है इस पर इंक्रीमेंट आपका लग जाएगा। उसके बाद आपको लोकल अनाउंसमेंट भी मिलेंगे और डिस्क्लेमर में जो आपको वो भी दिया जाएगा। तो ये कुछ डिटेल्स थी, ये जो आप जो है इसमें देख सकते हो। Further thank you.